mere pyare साथियों, स्वागत है आप सभी लोग के आज के हमारे class में। आप लोग का जो सबसे बड़ा प्रश्न है कि सर अब की बार हमको board exam 2025 में ज़्यादा number लाना है और अब की बार साढ़े चार सौ number प्लस पार करना है, आखिर सर हम कैसे पढ़ें? बार बार हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, डेली पढ़ रहे हैं, लेकिन बार बार हम लोग डीमोटिवेट हो जा रहे हैं, बार बार हमको पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, लग रहा है कि पढ़ाई छोड़ दें, या हम लोग कैसे करें कि सर हमारा जो साढ़े चार सौ प्लस लाने का जो गोल है वह पूरा हो जाए। तो आप ही लोग के लिए यहाँ से एक सबसे अचूक उपाय बताने वाले हैं कि जो भी मेरे प्यारे भाई बहन इस class को देख रहे हैं, आप लोग को यहाँ से इस class के बाद सारी जानकारी आप लोग को यहाँ से मालूम चल जाए कि आप लोग साढ़े चार सौ प्लस number आप लोग कैसे ला सकते हैं। तो यहाँ से चीज़ों को अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा, क्योंकि board exam में number फोड़ना और number अब की बार उखाड़ के रख देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब की बार आखिरी बार आप लोग करना है और यह बार सबसे खतरनाक आप लोगों को करना ही होगा, समझ गए ना, किसी भी कीमत पे। अब देखिएगा, सबसे देखिए सबसे बड़ा जो है ना बाबू, यह आप लोगों के माइंड का खेला है, समझ गए ना। माइंड सेट यदि आप लोग का यदि चीज़ों पर लग गया ना कि नहीं अब की बार हमको साढ़े चार सौ number गोल को अचीव करना है बाबू ना, तो यह आपका हो ही जाएगा, समझ गए ना। लेकिन माइंड सेट का बाबू खेला है, माइंड सेट का पहले माइंड सेट को सेट करिए कि हम लोग जरूर कर पाएंगे। खुद पर आप लोग विश्वास रखिए कि ये साढ़े चार सौ प्लस number पार करने का जो मेरा गोल है ना, इस गोल को हम जरूर पूरा करेंगे और किसी भी कीमत पे करेंगे। जब यह आप खुद से माइंड सेट बना लेंगे ना कि अब की बार मुझे करना ही करना है ना, तो कोई परेशानी आप लोगों को रोक ही नहीं सकती है, समझ गए ना। अब जब यह आप लोग ठान लिए हैं, जब आप लोग यह माइंड सेट बना लिए हैं कि सर अब की बार मुझे अब के board exam में number को कबाड़ के रख देना है, number को एकदम अच्छे तरह से साढ़े चार सौ number प्लस पार को हमको कर ही देना है, तो यहाँ से सबसे पहला काम है कि आप लोगों को अपने गोल के प्रति माइंड सेट को क्लियर कर देना है कि इस गोल को हम जरूर पूरा करेंगे, चाहे हमारा कुछ भी हो जाए, चाहे हमारा नींद अधूरा ही क्यों न रहे, लेकिन इस गोल को हम जरूर पूरा करेंगे। सबसे पहले आप लोगों को यह माइंड सेट अपने दिमाग में बना लेना है कि हम इसको पूरा जरूर करेंगे। अब जब आप लोग का यह माइंड सेट, जब यह आप लोग का यह माइंड सेट, जब आप लोग का दिल दिमाग यह सोचने लगता है कि हम अब करेंगे ही तो करेंगे, अब उसके बाद हम लोग आते हैं रणनीति पर, प्लान पर, क्योंकि किसी भी चीज़ को भेदने के लिए, लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ज़रूरी है कि आप लोग प्लान करिए, समझ गए ना, कि प्लान के हिसाब से पढ़िए कि हाँ हमको क्या करना चाहिए, कौन विषय में, ठीक है ना, कौन टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न आते हैं, कौन टॉपिक से जो प्रश्न आते हैं बहुत हार्ड आते हैं, एग्जाम में किस क्वेश्चन को छोड़ना है, एग्जाम में किस क्वेश्चन को बनाना है, सबसे पहले अब इन चीज़ों को समझना है, क्योंकि जो खिलाड़ी खेल खेलता है ना वह अपने पूरे फील्ड का अध्ययन जरूर करेगा, समझ गए ना। तो वही चीज़ आप लोगों को यहाँ पर करना है बाबू लोग कि जिस गेम में, ठीक है ना, जिसके लिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं उसके पूरे syllabus को आप लोगों को सही ढंग से पढ़ना जरूरी होगा, सही चीज़ें समझना जरूरी होगा। अब कैसे आप लोग करेंगे, ध्यान से देखिएगा।
सबसे पहला आप लोग का प्लान, ठीक है ना, आप लोग को board exam 2025 में साढ़े चार सौ प्लस नंबर लाने का जो माइंड सेट अब आप लोग का बन गया है, इस माइंड सेट के हिसाब से अब आप लोग को प्लान करना होगा कि हम अपने गोल को कैसे हासिल करेंगे, हम अपने गोल को कैसे पूरा करेंगे। देखिए सबसे पहले क्या है कि आप लोग यहाँ से देख रहे होंगे कि हम लिखे हैं कि आप लोग को अपने syllabus को पूरा समझिए, समझ गए ना, जिस चीज़ का आपको एग्जाम देना है, समझ गए ना, math, physics, chemistry, Hindi, English, bio, जो भी आप लोग का है उसके पूरे syllabus को सबसे पहले समझिए, समझ गए ना, कि हमारा पूरा syllabus क्या है, हमारे syllabus में कौन से चैप्टर का वेटेज ज़्यादा है, कौन से चैप्टर का प्रश्न सबसे ज़्यादा एग्जाम में आता है, किस चैप्टर से प्रश्न बहुत कम आते हैं। जब आप लोग पूरे चैप्टर को समझ लेते हैं तो इसको समझने के लिए बाबू आपको हार्ड वर्क करना ही पड़ेगा, समझ गए ना। ये आप लोग को हार्ड वर्क के जरिए पूरे चैप्टर का एक बार अध्ययन करना होगा कि हाँ कौन चैप्टर से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, कौन चैप्टर से प्रश्न हमारा कम आते हैं, किन क्वेश्चन को हमको बनाना है, किन क्वेश्चन को छोड़ना है। तो सबसे पहले पूरा syllabus को आप लोगों को समझना है, क्योंकि जिस खेल में आप लोग उतर रहे हैं उस खेल की संपूर्ण जानकारी आपको होनी चाहिए, समझ गए। तो यहाँ से आप लोग जो board exam 2025 में आप लोग जो एग्जाम देंगे उस एग्जाम का आप लोग पूरा syllabus समझिए, क्योंकि अब mere pyare साथियों जो लड़ाई हो रहा है ना वह अब नंबर का खेल होगा कि कौन बच्चा कैसे पढ़ेगा कि वह तुरंत topper कर जाए, तुरंत अपना गोल अचीव कर ले। तो अब यहाँ से जो खेल होगा वह नंबर का खेल होगा कि आप लोग कैसे पढ़ाई करते हैं, कैसे आप लोग board exam में लिखते हैं कि आप लोग का सबसे ज़्यादा नंबर आ जाता है। तो यहाँ देखिए अब पूरा का पूरा खेल हमारा नंबर का है। तो नंबर को अच्छे तरीका से mere pyare बच्चों अचीव करने के लिए साढ़े चार सौ प्लस नंबर लाने के लिए आप लोगों को अपने syllabus को अच्छी तरह से एकदम पूरी अच्छे से एकदम, ठीक है ना, गहन अध्ययन करना होगा, समझना होगा कि हाँ हमारे मैथ में इतने चैप्टर हैं, फिजिक्स में इतने हैं, केमिस्ट्री में, हिंदी, संस्कृत जो भी है आप लोगों का उसमें हमारा यह है और इसमें हम लोग को यह करना है। जब आप लोग अपना पूरा syllabus बाबू समझ लेते हैं तो पूरा syllabus समझने के दौरान अब समझिएगा कि अब आप लोग को हार्ड वर्क करना पड़ेगा, समझ गए ना। ये आप लोग मत रहिएगा कि smart work के जरिए आप लोग सारा चीज़ कर लेंगे, नहीं, अब समय कम है क्योंकि आप लोग भी समझ गए कि अक्टूबर मंथ चल रहा है और पूरा जनवरी तक देखें तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी अप्रोक्स आप लोगों के पास 3 मंथ बचा हुआ है, समझ गए ना। इसी 3 मंथ में आप लोग क्या करना है कि अपनी पढ़ाई की लिमिट को, हद को पार करना है और आप लोग को अच्छे तरीके से syllabus को समझ के और हार्ड वर्क तो आप लोगों को करना ही पड़ेगा। अब यहाँ समझिए अब इसी हार्ड वर्क में क्या करना है कि आप लोग को अपना स्मार्ट वर्क ऐड करना है। कैसे? आप देखिए पूरा syllabus को आप लोग समझ गए हैं, तो पूरा syllabus को समझने के बाद आपको यह जानकारी मिल गया है कि हाँ भैया इस चैप्टर से हमारा प्रश्न ज़्यादा आता है, इस चैप्टर से हमारा प्रश्न कम आता है। तो जिस चैप्टर से प्रश्न ज़्यादा आते हैं, ठीक है ना, आप लोग उस पर ज़्यादा टाइम देंगे और स्मार्ट वर्क यही करेंगे, समझ गए ना। स्मार्ट वर्क यही कहता है कि आप सब चैप्टर को मत पढ़िए, ठीक है ना, पूरे syllabus को जब आप लोग समझ गए हैं तो स्मार्ट वर्क यह कहता है कि जिस टॉपिक से, जिस चैप्टर से ज़्यादा प्रश्न आते हैं आप उनको छोड़िए मत, आप उन पर ज़्यादा समय देकर आप उनको कंट्रोल में रखिए, आप उन पर पकड़ रखिए, समझ गए ना। तो स्मार्ट वर्क का मतलब है कि जवन जवन चैप्टर आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें ज़्यादा प्रश्न भर भर के आते हैं, आपको उनको नहीं छोड़ना है। उन चैप्टर को भले एक दिन लगे, चार दिन लगे, पाँच दिन लगे, आप उस चैप्टर को बहुत अच्छे से गहराई से पढ़िए, समझ गए ना, क्योंकि उससे प्रश्न ज़्यादा आएंगे तो आपके एग्जाम में नंबर भी ज़्यादा ही आएंगे। अब यहाँ देखिएगा, अब जब हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क आप लोग समझ गए कि सर पूरे syllabus को समझने के बाद हमको हार्ड वर्क करना है और हार्ड वर्क करने के बाद स्मार्ट वर्क में यह करना है कि जिस चैप्टर से प्रश्न ज़्यादा आते हैं उसको हमको कर लेना है। अब यहाँ समझिए, जब इतना आप लोग कर देते हैं तो अब यहाँ खेल आता है आप लोग का राइटिंग का, समझ गए ना। यहाँ से mere pyare साथियों अब खेल आता है राइटिंग का कि सर राइटिंग को हम लोग कैसे सुधारें, क्योंकि प्यारे साथियों board exam में पढ़ के नंबर लाना अलग बात है, लेकिन जब राइटिंग बढ़िया रहेगा ना तो mere pyare साथियों गोल को पूरा करने में कोई भी बाधा नहीं आएगी। तो आप लोगों को राइटिंग सुधारने के लिए क्या करना है कि आप लोगों को याद रखना है कि डेली, समझ गए ना, आज से आप लोग प्रॉमिस करेंगे कि डेली आप लोगों को 10 पेज आप लोगों को लिखना है, समझ गए ना, डेली डेली आप लोगों को 10 पेज लिखना होगा, क्योंकि पेपर जो है ना वह आप लोग का एमसीक्यू पर पूरा नहीं है, आप लोग का 50% एमसीक्यू है और आप लोग का 50% लिखने वाला है। तो एमसीक्यू में तो आप लोग नंबर ला देंगे, लेकिन जब आप लोग का लिखने वाला है यदि ओकरा में नंबर नहीं ला पाएंगे तो कहीं ना कहीं आप लोग का साढ़े चार सौ प्लस नंबर लाने का जो सपना है यह आप लोग का अधूरा ही रह जाएगा। तो राइटिंग सुधारने के लिए आप लोगों को डेली 10 पेज लिखना होगा, समझ गए, डेली एकदम प्रॉमिस करना है, ठीक है ना, अपने आप से, ठीक है ना, कि हम यह जरूर करेंगे। डेली आप लोगों को 10 पेज लिखना होगा। अब 10 पेज आप लोग कैसे लिखेंगे, फालतू का कोई वर्ड तो नहीं लिखेंगे। 10 पेज लिखने के लिए आप लोग प्रीवियस ईयर के सारे प्रश्न को उठाएंगे, समझ गए ना। सबसे फर्स्ट काम करना है कि आप लोग 10 पेज डेली लिखने के लिए आप लोगों को पी वाई क्यू उठाना है, समझ गए ना, पूरा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को उठाना है और डेली 10 पेज ओकर आंसर जो है ना आप लोग को लिखना है। लिखने से फायदा यह होगा कि आप लोग का पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आप लोग का यहाँ से हमारा राइटिंग भी सुधर जाएगा। तो लिखने से हमारा डबल नहीं, हम लोग का चार गो फायदा है। एगो तो आप लोग का स्पीड बढ़ेगा, राइटिंग सुधरेगा, अब यहाँ से आप लोग का आंसर याद हो जाएगा और उसके बाद जल्दी भूलेंगे नहीं। तो लिखने से आप लोगों का चार गो फायदा है, चार गो लिखने से भागिए मत, समझ गए ना। लिखने से चार गो फायदा कि आप लोग का स्पीड के साथ राइटिंग सुधरेगा, फिर उसके बाद आप लोग का क्वेश्चन आंसर जल्दी याद होगा। ये इन चीज़ों को आप लोग को इग्नोर नहीं करना है, ठीक है ना। आप लोग को लिखावट जो है ना वो हर हाल में आप लोगों को सुधारना होगा, तब जाके आप लोग board exam में अच्छा कुछ कर सकते हैं। वरना आप कितनों पढ़ने में तेज हैं, याद रखिएगा, वरना कितनों पढ़ने में तेज हैं, राइटिंग खराब है तो आप 400 तक अटक जाएंगे, ठीक है ना। 400 के बॉर्डर को आप लोग पार नहीं कर पाएंगे, साढ़े चार सौ को पार करना होगा। तो आप लोगों को राइटिंग को जो है ना बाबू, यह राइटिंग को आप लोगों को बहुत ज़्यादा महत्व देना पड़ेगा। राइटिंग एकदम सुनहरे अक्षरों में आप लोगों को लिखना होगा और इसका सुधारने का एक ही तरीका है कि आप डरिए मत, सब कुछ हो जाएगा। बस डेली आप लोग क्या करना है, दस पेज लिखना है, एकदम डेली। आप प्रॉमिस करिए कि ये सर हम डेली दस पेज आज से लिखेंगे। हाँ, आज आप लोग प्रॉमिस करते हैं ना तो दस दिन बाद आप लोग चेक करिएगा अपना हाल, ठीक है ना। दस दिन में आप लोग अपना चेक करिएगा, आपका राइटिंग, आपका स्पीड, आपका सोचने का, आपका याद करने का जो क्षमता है ना, सब आप लोग का इंक्रीज हो चुका होगा। तो आप लोग लिखावट से मत भागिए, लिखावट आप लोग को सुधारना है और लिखावट सुधरेगा ना तो आप लोग का सब कुछ चेंज हो जाएगा। तो जो यह दस पेज डेली लिखने के लिए हम बोल रहे हैं, मात्र दस दिन में आप लोग का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ देखिए, खुद पर विश्वास रखिए कि हम जरूर करेंगे, बोलिए बिलीव your self, ठीक है ना mere pyare साथियों, खुद पर, ठीक है ना, अपने आप पर विश्वास रखिए कि हम लोग कर पाएंगे, हम लोग जरूर करेंगे, क्योंकि आप भी वही हैं जो topper बनेगा वह भी आप ही होंगे, समझ गए। बस माइंड सेट का खेल है कि माइंड सेट आप लोग का नीचे गिर, नीचे गिर चुका है कि हम लोग नहीं कर पाएंगे, आप लोग ही करेंगे। बस आप लोग का सही सोच, सही डायरेक्शन और सही तरीका से पढ़ाई होगा तो आप लोग भी करेंगे। तो यहाँ से खुद पर सबसे पहले विश्वास रखिए। माइंड में जो निगेटिविटी चीज़ आ रहा है ना कि हम लोग नहीं कर पाएंगे, हम लोग syllabus कम है, चाहे हम लोग ये है वो है जो भी है, सबसे पहले इस माइंड सेट को निकालिए, क्योंकि जो अच्छा खिलाड़ी होता है बाबू लोग ना, वह खुद पर विश्वास करता है कि इस गेम में सबसे ज़्यादा सबसे बेस्ट हम ही खेलेंगे। तो आप लोग को जो board exam 2025 में आप लोग एग्जाम देना है, सबसे पहले, ठीक है ना, आप लोग को माइंड सेट एकदम बदल देना है कि हमारा से नहीं होगा, आप लोगों ही करेंगे और आप लोगों से ही होगा, समझ गए, हम आप लोगों के साथ हैं। और डेली रिवीजन करना होगा, याद रखिएगा, डेली आप लोग जितना पढ़ते हैं ना, याद रखिएगा, आप लोग सुबह से लेकर शाम तक जितना पढ़ते हैं, सोने से पहले आधा घंटा, याद रखिएगा क्या बोल रहे हैं, आप लोग सुबह से लेकर शाम तक जितना पढ़ते हैं, ठीक है ना, आप लोग क्या करना है कि शाम में जब आप लोग सोते हैं, ठीक है ना, जब आप लोग रात में सोते हैं तो आप लोगों को 30 मिनट में क्या करना है, सब कुछ रिवाइज करना है, सोचना है कि हाँ आज सुबह में हम ये ये प्रश्न याद किए हैं, उसका आंसर ये था ये था। डेली आप लोगों को याद रखना है। जो आप लोगों को यह रूटीन हम बता रहे हैं ना, आप लोगों को सुबह से लेकर शाम तक पढ़िए, लेकिन जब आप लोग सोते हैं, सोने से आधा घंटा पहले पूरा भर दिन के बातों को, ठीक है ना, पूरा दिन भर शाम भर जितना हो गया ना, पूरा आप लोग को डेली मतलब याद करना है कि आज हम सुबह में ये पढ़े थे, फिजिक्स पढ़े थे, केमिस्ट्री, ये क्वेश्चन पढ़े थे, इस क्वेश्चन का आंसर याद है। ये आप लोगों को डेली सोच के, समझ गए ना, डेली आप लोग को रिकॉल करके सोना। इससे क्या होगा कि आपके माइंड का जो सोचने का क्षमता है, जो याद करने का पावर है ना, यह आपका धीरे धीरे इंक्रीज करेगा। यह एक दिन दो दिन से नहीं होगा, ये जब आप लोग 10 दिन 20 दिन एक महीना करिएगा ना, तो आपका माइंड उस लेवल का हो जाएगा कि आप चीज़ों को जल्दी भूल नहीं पाएंगे और आपके दिमाग में याद रहेगा। तो ये सारे प्रैक्टिकल हैं, समझ गए ना। यहाँ से जब आप लोग करेंगे तो आप लोग को जरूर बेनिफिट मिलेगा और आप लोग जरूर करेंगे। तो सारे मेरे शेर शेरनी, सारे मेरे भाई बहन यहाँ से प्रॉमिस करेंगे कि यस भैया, हम आज से इस प्रॉमिस को करेंगे और जो आप बताएं हम जरूर करेंगे, ठीक है ना। आप लोगों को ही करना है। और रिवीजन बाबू करिएगा प्लीज, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, समझ गए ना, कि रिवीजन से मत भागिएगा, रिवीजन करिएगा, डेली करिएगा, आधा घंटा एक घंटा डेली रिवाइज करिए, डेली लिखिए, syllabus को समझ लीजिए, जौन चैप्टर से ज़्यादा प्रश्न आता है ना ओकरा करिए, समझ गए ना। और माइंड सेट में हमेशा पॉजिटिव चीज़ रखिए कि हम लोग जरूर करेंगे। जब आप लोग इतना कर लेते हैं बाबू लोग ना, तो आपका गोल आप लोगों से दूर नहीं रहेगा, आप लोग गोल जरूर पूरा होगा। और एक यहाँ पर लाइन लिखे हैं कि मन के हारे हार मन के जीते जीत। यदि आप लोग मन से मान लिए हैं कि जीत हमारी होगी, गोल को हम जरूर पूरा करेंगे, तो कोई आपको नहीं रोक सकता है, आप जरूर सफल होंगे ही होंगे। तो बताइएगा, यहाँ से आप लोग प्रॉमिस कर रहे हैं ना, आप लोग जो यहाँ से बताए हैं, आप लोग को रूटीन जो प्लान बताए हैं, क्या आप लोग करेंगे ना? कमेंट बॉक्स में प्रॉमिस होना चाहिए। जय हिंद।